नमस्कार दोस्तों मैं सुझीत कुमार Advanced Action Training Center से आपका स्वागत करता हूँ हमारे यूटूब विडियो टिटोरियल में जहां आप सीखते हैं Advanced Action दोस्तों आज मैं explain करने जा रहा हूँ Income Tax Seat के बारे में जी हां Income Tax Statement Seat कैसे क्रियेट किया है वह हम आपको सामने बताएंगे तो basically main seat तीन पूरे input है back है and front है तीन seat आपके बढ़ाया हुआ है चलिए पर input को समझते हैं तो input में अपनी information आप नहां डालिए जिसे की नाम हो गया, designation हो गया, office हो गया, pen number हो गया, बाखी HR कितना है, other allowances कितना है, income, other sources से कितना आया है और बाखी तो information से आप यहां पे feed कर सकते हैं तो यहां पे form की तरह दिया गया है आप ज़स इसको feed कर दीजिए उसके बाद यहां आपकी monthly salary कर दे देना पड़ेगा जी है इसमें आप इसके मार्स से लेके और पूरा salary आप यहां पे आप दे दीजिए salary में pay कितना है, DA कितना है, total कितना है, उसके बाद HR कितना है, यह पूरा आपको यहां पे sum former लगा हुआ है जो कि sum करने काल्कुलेट कर देता है, बस आपको यहां पे input, जो input करने वाले manual चीज़े हैं, जिसे LIC हो गया, PT हो गया, IT हो गया, यह आप यहां पे detail इंट्री करेंगे, और यहां पे sum लगा हुआ है, जो कि यहां आपको sum करके दे देगा, पूरा का पूरा data इसके बार front, इस यहां आपको पूरी तरह से income calculate होके आए, सबसे पहले यहां पे income from salary, तो आप बना लिजेगा, बस border score लगाया गया, formula क्या उता रहता हूं आपको, इसमें आपको सबसे पहला pay दिया हो गया है, तो pay कहां से है, तो back के B400, B22 से है, तो back में अगर B22 पे आते ह है, जो कि आपका सबका sum है, यह जो चीजे दी गई है, वो पूरी चीजे आपने यहां पे link कर दिया हुआ है, link दस आप equal price कर दिजे, equal price कीजे, आप link कर दिजे, उसके अलावा यहां आपका DA कितना है, HR कतना है, और other balances कितनी है, income, source, इदर लेने salary, जो कि हमने आप input में fill किय है था आपने, other sources, इसने यहां पे उठा लिया है, और फिर यहां पे जो है, total gross salary, यहां पे नोगने दिया है, कि इन सको का total कितना हुआ, पि इनोगने sum कर दिया है, उसके बाद यहां पे HR कितना expand होगा, क्योंकि आप यहां आप input में डालेंगे, तो यहां पे HR जीरो डाला ह यहां पे डाल दूँगा कि नहीं, 5000 या 50,000 expect हो, तो front में यहां पे यहां पे add हो जाएगा, नहीं तो आप यहां पे zero कर दीजे, कोई दिक्कत नहीं है, तो यहां आपका zero हो जाएगा, उसके बाद standard deduction, standard deduction 50,000 है, यह manual type किया गया है, और यह आपका आता है, less professional tax paid, professional tax paid जो होता है, वो 16 I, triple I, जो होता है, वो आपका K, 22 में यहां दिया गया है, यह जो होता है, PT, इसको होता है, PT, IT, जो होता है, professional tax, वो यहां दिया गया होगा, उसके बाद total deduction 2 और 3, मतलब कि, यहां, इसको और यह 2 प्लस 3, मतलब कि, यह दोनों का deduction जो है, अब यह 0 है ले 2 प्लस 3 लि salary hit, यह यहां पी 75,000 में से 52,000 को, जो ही 7,50,000 में से 52,500 को last कर दिया, और यहां पे section 8E के तहत कोई property वगला है, जिसमें 2,00,000 तर इंप्शन है, है तो ठीक है, है तो यहां, केटी में, मतलब कि, इंपूट के यहां, आप डाल सकते हैं, उसके बाद यहां पे gross income हमारा A हुआ है, अब इसके अलावा जो tax में हैंसे की, आपका GPF है, या आपकी LIC है, या insurance वगड़ा है, NSE है, CD है, और जो भी आपका tax saving plan आपके लिए रख़ा है, उसकी details आप यहां पे fill कर देंए, उसके बाद आता है net income, यह सब reduction होने के बाद आपका net income इतना है, उसके बाद जो section 80 के ताद जो भी आपकी चीज़े हैं, उसको minus करने के लिए यहां दिया गया, चोचोचोच यह amount हमने दिये हुए हैं, यह सारे inputs में हमने यहां पे input किये हुए हैं, तो यहां front में delete कर रहा है, अब taxable income यहां निकल किया आगया, अब क्या है कि income का slab है, तो income का slab है, जो कि 25 जार तक 0 है, तो यहां पे 0 दिया गया है, उसके बाद 0.5 लाग से पे 5% है, तो यहां पे हमने if formula लगा है कि if अगर P35, मतलब कि यह 35 less than 5 लाग है, तो बाराज़र 500 दे, अगर बाइच, अगर B3 greater than 1 है, तो 0 दे, मतलब कि अगर इस slab के अंदर में है, पांच जार से 25 जार से पांच जार ते इस slab में है, तो यहां पे 12 जार 500 fix कर दिया है, और सेंड, यहां भी इन्होंने एह कि अगर G31 greater than 1 है, मतलब कि A को इसके G38, यहां पे जो है, हम एक किया गया है, तो यहां भी हम जो है, यहां पे slab incentive के लिए इस formula का इस्तमाल किया गया है, और यहां पे tax लगाया है कि 32,696 रुपीज का tax दिया जाता है, और उसके अलावा और भी deductions के बारे में round over किया गया है, और आपके सामने total refundable paid 33 जाता है कि यहां पे दिया गया है, यह बनाया है किसी ने, तो basically यह solution है, मैंने किसी और ने बनाया हुआ है, बट अच्छा बनाया हुआ है, इसमें हम कुछ और भी addition कर सकते हैं, यहां पे हम calculation का auto कर सकते हैं, बट यहां भी कहेंगी, one by one sequentially calculate है, हम इसको direct भी कर सकते हैं, तो मैं जब इसको बनाऊंगा, तो अपने हिसाब से connection कर दूँगा, लेकि यह किसी और का बनाया हुआ है, यूकि मैंने आपको explain किया है, इस तरह के चीजे भी आप बना सकते हैं, अपनाना शुरू किजिए, कोई doubt या question होगा, तो मुझे call किजिएगा, हम आपको जरूर explain करेंगे, और हमारी classes online होती है, live, interactive, one to one, जो कि join कर सकते हैं, में website iptindia.com पे जाए, आइन डावर classes का form बढ़ दे,